जम्मू-कश्मीर के राजौरी में हिंदू परिवारों पर साल के पहले दिन हुए आतंकी हमले को लेकर खुफिया एजेंसियों ने अलर्ट जारी किया है, जिसके बाद केंद्र सरकार की ओर से पुंछ और राजौरी में सीआरपीएफ की लगभग 18 कंपनियां तैनात कर दी गई हैं. इस बीच आज राजौरी पुलिस ने VDC सदस्यों और पूर्व सैनिकों को बंदूकों के साथ बुलाया था. पुलिस इस बात की जांच कर रही है कि उनकी बंदूकें चालू हालत में हैं या नहीं. जरूरत के मुताबिक पुलिस वीडीसी को नई बंदूकें भी जारी करेगी. जम्मू-कश्मीर के पुंछ और राजौरी इलाके में अर्धसैनिक बलों की 18 कंपनियां तैनात की गई हैं, जिनमें से 10 कंपनियां दिल्ली से भेजी गई हैं. दोनों क्षेत्रों के चप्पे-चप्पे पर सेनाबल तैनात रहेगा, ताकि फिर से आतंकी किसी हिंदू परिवार को यहां निशाना न बना सकें. बता दें कि नए साल 1 जनवरी पर जम्मू-कश्मीर के राजौरी और श्रीनगर के जदीबल इलाके में आतंकियों ने हमला किया था. आतंकवादियों ने राजौरी में हिंदू परिवारों पर फायरिंग की थी, जिसमें 4 लोगों की मौत हो गई. साथ ही 7 लोग घायल हो गए थे. सुरक्षाकर्मियों ने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया था. आतंकियों ने ये गोलीबारी राजौरी के धनगरी इलाके में की थी.